कौन कौन से थे, किस जगह का पानी होना चाहिए, किस जगह के पत्ते डाल के नहाना चाहिए, केसर गुलाब जल से नहाने से क्या होता है, इलायची से क्या, पंच पल्लव के साथ पंचामृत नहाने से क्या होता है, जैसे पंचामृत। ओम नमः शिवाय। Shiv Tantra jyotish में आपका स्वागत है। ज्योतिष एवं वैद्य सम्राट स्वर्गीय दरबारी लाल शर्मा जी के पांचवी पीढ़ी के तंत्राचार्य शास्त्री लोकेश पागल, मैं आपका फ्रेंड, आपका दोस्त, आप ही के परिवार का सदस्य हूँ। ये टॉपिक भी बहुत पुराना हो गया बोलते हुए, तो रोज़ रोज़ बोलना पड़ता है उन लोगों के लिए जो समझ नहीं पा रहे हैं कि मैं आपका हूँ और आप मेरे हैं। जैसा कि पिछली वीडियो मैंने दिए हैं, लोगों की समस्याएं देख करके आर्थिक तंगी के लिए राजा महाराजा जैसा आभूषण में आप दबे रहें और वही आपका साम्राज्य खड़ा हो, तो कोई भी तंत्र कभी फीका नहीं पड़ता। आपने देखा होगा पहले राजाओं में दस हज़ार हाथियों का बल होता था, एक हज़ार हाथी का बल होता था, तेज चेहरे पे होता था, युद्ध भूमि में ऐसे ही जीत लेते, कोई हथियार नहीं होता था। तो वो भी तंत्र मैं आपको देते हुए जा रहा हूँ धीरे धीरे कि क्या चीज़ यूज़ करें जिससे ये सब कुछ हो। और ये सब नहाने का कमाल होता था, पानी का। पंच नदिया के जल से स्नान करते थे, पंच पल्लव वो कौन कौन से थे, किस जगह का पानी होना चाहिए, किस जगह के पत्ते डाल के नहाना चाहिए, केसर गुलाब जल से नहाने से क्या होता है, इलायची से क्या, पंच पल्लव के साथ पंचामृत नहाने से क्या होता है। जैसे पंचामृत सम, स्नानम समर्पयामि नमः, देवताओं के लिए पंचामृत से स्नान कराते हैं, क्यों? कोई तो विशेषता होगी। आज वेद पुराणों के माध्यम से, तंत्र के माध्यम से जो साउंड स्कैन होता है उसके माध्यम से आपको सब कुछ पर्दा हटा के बताता जा रहा हूँ। पिछले वीडियो में आभूषण के लिए जो नाम गोत्र माँ के नाम से हम बता रहे हैं क्या चीज़ आप उस जल में डाल के नहाएं कि आपके यहाँ आभूषणों की लाइन लगे और धन दौलत से परिपूर्ण आपका परिवार, घर और आप हो जाएं। वीडियो ने तहलका मचा रखा है, कहीं आप भी पीछे हैं तो तत्काल फ़ोन घुमाइए और जान लीजिए। अगला वीडियो भी मेरा उस चीज़ पे आ रहा है कि वनस्पति तंत्र, यानी वनस्पति तंत्र से क्या नहीं हो सकता, सब कुछ संभव है। जैसे कांति और बिलाईकंद मुंह में दबाने से हम जो चाहते हैं वो दिखा सकते हैं इस दुनिया को, हिप्नोटाइज और मेस्मेरिज्म हो जाता है, वो भी वनस्पति है। ऐसे ही ऐसी कौन सी वनस्पति है जो दो पौधे एक साथ घर में लगाने से पलक झपकते करोड़ों का साम्राज्य खड़ा होता है, जिसका प्रमाण देवताओं से लेकर के दानव दैत्यों तक ने किया है। और इस संसार में भी वो खास लोग हैं जिनके कोठी बंगले में वो लगा है। तो बने रहिए, मैं आगे एपिसोड में लेके आने वाला हूं। और तब तक आभूषण मई दुनिया में जाने के लिए पिछले वीडियो पे गौर दीजिए और करिए मुझसे बात, आप पीछे न रहिए। ओम नमः शिवाय।